चक्रवाती तूफान गाजा शुक्रवार की सुबह नागपट्टिनम और वेदारण्यम के बीच तमिलनाडु तट से गुजरा। उस वक्त हवा की रफ्तार करीब 120 किलोमीटर प्रति घंटा थी। इस दौरान वहां भारी बारिश हुई व कई क्षेत्रों में पेड़ उखड़ गए। चक्रवात के मद्देनजर यहां और तटवर्ती क्षेत्रों में कई जगहों पर बिजली आपूर्ति बाधित रही। राष्ट्रीय आपदा मोचन बल एनडीआरएफ की चार टीमें पहले से ही नागपट्टिनम में मौजूद हैं, जबकि राज्य आपदा मोचन बल की दो टीमों को कडलूर में तैनात किया गया है। सत्तर हजार से ज्यादा लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया है। तमिलनाडु राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अनुसार निचले इलाकों से छिहत्तर हजार दो सौ नब्बे लोगों को सुरक्षित जगहों पर पहुंचाया गया है। इन सभी को नागपट्टिनम, पुदुकोट्टई, रामनाथपुरम, तिरुवरुपुरम सहित छह जगहों पर स्थापित 300 से ज्यादा राहत शिविरों में रखा गया है। नागपट्टिनम के शिक्षण संस्थानों में अवकाश घोषित कर दिया गया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग की ओर से जारी बुलेटिन में कहा गया है, गंभीर चक्रवाती तूफान गत शुक्रवार की सुबह नागपट्टिनम और वेदारण्यम के बीच तमिलनाडु और पांडुचेरी तट से गुजरा। इस दौरान हवा की गति 120 किलोमीटर प्रति घंटा तक पहुंच गई थी। मौसम विभाग के उप महानिदेशक एस बालचंद्रा ने बताया कि हालांकि तूफान का केंद्र जमीन के ऊपर है, लेकिन उसका कुछ हिस्सा समुद्र के ऊपर भी है। इसके पूरी तरह जमीन पर आने में करीब एक घंटे का समय लगेगा। उन्होंने कहा कि तूफान को तटीय क्षेत्र से पूरी तरह गुजरने में करीब दो घंटे का वक्त लगेगा। मौसम विभाग का कहना है कि चक्रवाती तूफान के पश्चिम की ओर बढ़ने और अगले छह घंटे में कमजोर पड़ने की संभावना है।
For more information, log on to www.glibs.in.